गुड़ का ये छोटा सा उपाय बदल देगा आपकी ज़िंदगी। इस टोटका को करते ही पैसों से भर जाएगा घर। वैसे तो हर घर में गुड़ का उपयोग होता आया है। गुड़ की मिठाइयाँ भी बनती हैं और लोग सर्दियों के दिनों में मिठाई के रूप में बड़े चाव से खाते हैं। गुड़ सेहत के लिए जितना फ़ायदेमंद है, उतना ही चमत्कारिक भी है। इसके कुछ उपाय इतने कमाल के हैं कि झट से ज़िंदगी की ढेरों समस्याएँ दूर हो जाती हैं। आज हम गुड़ के कुछ ऐसे ही असरकारी उपायों के बारे में जानते हैं। गुड़ को आयुर्वेद में बेहतरीन औषधि माना गया है। ज्योतिष के दृष्टिकोण से देखें तो गुड़ सूर्य का कारक है। इसके अलावा लाल किताब में गुड़ से जुड़े अनेक उपाय बताए गए हैं। जिस व्यक्ति की कुंडली में सूर्य अशुभ फल दे रहा हो, उसे गुड़ से जुड़े उपाय करने चाहिए। ज्योतिष शास्त्र में बताया गया है कि अशुभ ग्रहों के प्रभावों को दूर करने के लिए कई अचूक उपाय बताए गए हैं। नंबर एक, जल्दी से खरीद लेंगे घर अगर करेंगे ये टोटका। अगर आप कोई ज़मीन या घर खरीदने की कोशिश कर रहे हैं मगर इसमें सफलता नहीं मिल पा रही है, नहीं हो पा रहे हैं, तो आप किसी गरीब व्यक्ति को गुड़ से बनी कोई चीज़ें खाने को दे दें। ज्योतिष और तंत्र शास्त्र में कहा गया है कि ये उपाय शनिवार के दिन करें, आपको संपत्ति से जुड़ा लाभ होगा। अगर आप अपना मकान बनवाना चाहते हैं तो शुक्रवार को किसी ज़रूरतमंद को गुड़ का दान करें, आपका काम जल्द ही होगा। नंबर दो, कर्ज और संपत्ति विवाद से निजात पाने का उपाय। अगर आप कर्ज में हैं तो इससे छुटकारा पाने के लिए मंगलवार को हनुमान जी को गुड़ या गुड़ से बनी मिठाई का भोग लगाएं। आप देखिएगा कुछ ही दिन में जीवन से कर्ज समेत सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी। संपत्ति विवाद से निपटने में भी यह उपाय बहुत मददगार साबित होता है। मंगलवार को गुड़ खाकर घर से निकलें। हनुमान जी को गुड़ का भोग लगने से कर्जे से मुक्ति मिलती है। नंबर तीन, नौकरी पाने का अचूक टोटका। अगर यदि बहुत कोशिशें करने के बाद भी आपकी नौकरी नहीं लगी है तो आपको ये उपाय करना चाहिए। इसके लिए आपको करना होगा कि किसी साक्षात्कार पर जाने से पहले गाय को गुड़ और रोटी खिलाएं। ऐसा करें, ज़रूर सफलता मिलेगी। नंबर चार, पैसों की परेशानी दूर करने का टोटका। घर में पैसों की तंगी दूर करने के लिए ये उपाय आपके लिए काफ़ी उपयोगी साबित होगा। इसके लिए गुड़ का टुकड़ा और एक सिक्का लाल कपड़े में बांधकर माँ लक्ष्मी के चरणों में रख दें। फिर इस पोटली को धूप दीप दिखाकर तिजोरी या रुपए पैसे रखने के स्थान पर रख दें। अगर ऐसा करेंगे तो जल्द ही पैसे की समस्या दूर हो जाएगी। नंबर पाँच, विवाह में आ रही रुकावटें दूर करने का टोटका।
अगर आपके घर में बच्चों की शादी या किसी बड़े की शादी नहीं हो रही हो या शादी में बाधा आ रही है तो गुड़ का टोटका लाभकारी है। इसके लिए आप गुरुवार के दिन गाय को गुड़ और चना खिलाएं। आटे में गुड़ मिलाकर पेड़ा बना लें और इसके बाद इस पर थोड़ी हल्दी लगाकर गौ माता को खिलाएं। ऐसा करने से उनकी जल्द ही शादी हो जाएगी। नंबर छः, घर के झगड़े खत्म करने का अचूक टोटका। घरों में अक्सर झगड़े होते रहते हों तो मंगलवार या शनिवार को सवा किलो गुड़ जमीन में गाड़ दें। तंत्र शास्त्र में कहा गया है कि ऐसा करने से घर में कलह खत्म हो जाएगी और घर के लोगों के बीच में आपसी प्रेम बढ़ेगा। नंबर सात, हनुमान जी के मंदिर में दान। किसी भी प्रकार का भय हो तो तांबे के बर्तन में गुड़ रखकर हनुमान जी के मंदिर में दान दें और वहीं बैठकर धूप दीप जलाकर हनुमान चालीसा का पाठ करें। ऐसा कुछ मंगलवार और शनिवार को करें। फिर जब भी समय मिले तो श्रद्धा अनुसार करते रहें। इससे आपके जीवन का हर प्रकार का भय समाप्त होगा। नंबर आठ, सूर्य कमज़ोर। पत्रिका में सूर्य कमज़ोर है तो गुड़ खाकर जल पीकर कार्य प्रारंभ करें। बहते पानी में गुड़ बहाएं। 800 ग्राम गेहूं व 800 ग्राम गुड़ रविवार से आठ दिन तक मंदिर में भेंट करें। सूर्य द्वादश भाव में हो तो बंदरों को गुड़ खिलाएं। नंबर नौ, स्थायी संपत्ति हेतु। यदि लाख प्रयत्न करने के बाद भी आपका कोई मकान नहीं बन पा रहा है या बनने के बाद बिकने की नौबत आ जाती हो तो गुड़ के यह तीन टोटके आजमाएं। प्रत्येक शुक्रवार को नियम से किसी भूखे को भोजन कराएं, उसे गुड़ हाथ में दें। दूसरा, किसी रविवार के दिन गाय को गुड़ खिलाएं। तीसरा, शनिवार के दिन शनि मंदिर में छाया दान करें और चुपचाप गुड़ रखकर आ जाएं। ऐसा नियमित करने से अचल संपत्ति बनेगी। नंबर दस, मनोकामना पूर्ण करने हेतु। सात गुड़ की भेलियों के साथ एक रुपए का सिक्का और हल्दी की सात साबुत गांठें पीले कपड़े में गुरुवार को बांधकर रेलवे लाइन के पार फेंक दें। फेंकते समय अपनी कामना बोलें। ऐसा करने से मनोकामना पूर्ण होगी। नंबर ग्यारह, भोजन में गुड़ का प्रयोग। भोजन में गुड़ का प्रयोग करने से सेहत लाभ मिलता है, पर यह जानकर आप चौंक जाएंगे कि थोड़ा-थोड़ा गुड़ खाते रहने से धन की आवक बढ़ती है। हनुमान जी के मंदिर में गुड़ चना उनके चरणों में अर्पित कर ऋण मोचक मंगल स्तोत्र का पाठ करें। तत्काल लाभ प्राप्त किताब के विशेषज्ञ से पूछकर ही करें, क्योंकि कुंडली में मंगल और सूर्य की स्थिति देखी जाती है। नंबर चौदह, नौकरी प्राप्त करने हेतु।
साक्षात्कार देने जाते समय या घर से बाहर नौकरी की तलाश में निकलते समय रास्ते में किसी गाय को आटा और गुड़ खिलाकर जाएंगे तो सफलता मिलेगी। नंबर पंद्रह, सौभाग्य के लिए। Vastu Shastra के अनुसार रसोई घर में हमेशा गुड़ रखना चाहिए। जिस घर में गुड़ होता है वहाँ सौभाग्य बना रहता है। गुड़ रखने से घर पर खुशियाँ बनी रहती हैं। नंबर सोलह, भय मुक्ति के लिए। यदि आप किसी कारण भयभीत रहते हैं तो इसके लिए एक तांबे के पात्र में गुड़ लेकर हनुमान मंदिर जाएं और गुड़ को पात्र समेत दान कर दें। इसके बाद मंदिर में ही हनुमान चालीसा का पाठ करें। इससे हर तरह का भय समाप्त होता है। दोस्तों, अगर आपको हमारे द्वारा दी गई ये जानकारी अच्छी लगी तो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन पर सेट कर लें कि आपको हमारी अच्छी अच्छी वीडियो देखने को मिले। हमेशा खुश और स्वस्थ रहें और हमारी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।